Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए ऑल टाइम फेवरेट बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो। तो पेश है आपके लिए वीडियो। वीडियो कौन सी होने वाली है चलिए जान लेते हैं। आज हम लोग सीखेंगे Self Introduction, यानी कि अपना परिचय हम लोग अंग्रेजी में कैसे दें। तो मान के चलिए आप कहीं पे गए हैं और वहाँ पे आप बोल रहे हैं कि मेरा नाम मदन है, मैं इस काम के लिए आया, मतलब आया था, आया आया हूँ। इस तरीके से जब आप बात करते हैं तो सामने वाले के ऊपर क्या impression पड़ेगा, है ना? वो आपकी बात सुनेगा, सुन के भी अनसुना कर देगा। लेकिन उसी जगह पे अगर आप ये बोलें hi I am Madan, I am here for some work, so ये कैसा हुआ? ऐसे ना, जब आप ऐसे किसी से बात करते हैं, सबसे पहली बात तो आत्मविश्वास। जब आप Self Introduction दें, यानी कि जब आप अपना परिचय दें, सबसे डजेंट मैटर आप इंग्लिश में दे रहे हैं या हिंदी में दे रहे हैं या किसी और भाषा में दे रहे हैं, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब आप अपना परिचय दें तो बिल्कुल आत्मविश्वास से भरपूर दें, एकदम बिल्कुल कॉन्फिडेंटली दें, ठीक है? अगर जैसा ही आप कॉन्फिडेंटली अपना परिचय देंगे और अगर वो परिचय अंग्रेजी में हुआ तो सामने वाला का सामने वाले का नज़रिया और उसका व्यवहार आपके प्रति तुरंत बदल जाता है। जी हाँ, वो आपको थोड़ा ज़्यादा सीरियसली लेने लगता है और आपका काम you never know वो ज़्यादा सीरियसली लेकर के कर ले, है ना? तो चलिए आज हम लोग सीखेंगे Self Introduction, बेसिक सा Self Introduction हम लोग सीखेंगे, अपना परिचय अंग्रेजी में आखिर कैसे देते हैं। ऑल टाइम फेवरेट, मतलब बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम Self Introduction पे वीडियो बना दो, Self Introduction पे वीडियो बना दो, तो लीजिए भाई, पेश है Self Introduction पे वीडियो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। और मैं ये वादा करती हूँ, ये वीडियो ऐसी है जो आप आज अभी इसी वक्त Self Introduction सीख जाएंगे। जी हाँ, आपको इसके लिए ना अपना समय पोस्टपोन करने की ज़रूरत नहीं है कि बाद में सीखेंगे। इस वीडियो को देख करके ख़त्म करके निकलते निकलते आप अपना Self Introduction देना सीख जाएंगे, इसकी तो गारंटी है। तो चलिए बिना समय वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं और ये फैबुलस सी और फैंटास्टिक सी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो भाई ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए करना क्या है, चैनल को कर लीजिए जल्दी से सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल, बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नई और इंपॉर्टेंट क्लास आए जैसे कि ये है, वो आपको सबसे पहले पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए, हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। साथ ही साथ ये वीडियो और इसके जैसी ढेर सारी क्लासेस और अपने मोबाइल पर डायरेक्टली पाने के लिए कैसे पा सकते हैं, व्हाट्सएप करिए, पता लग जाएगा। आप कर सकते हैं हमें सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। चलिए, बताया था ना सबसे आसान तरीका बताऊंगी, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको बताने हैं अपने परिचय में बस ये पांच लाइन। कौन से पांच लाइन भाई, मैं बताऊंगी ना कौन से पांच लाइन। आपको अपने परिचय में बस पांच लाइंस बोलनी है, ओनली फाइव लाइंस। क्लियर? तो ध्यान से देखिएगा, उंगलियों पे गिनिएगा पांच लाइन और आपका introduction ओवर, एकदम फैंटास्टिक। तो सबसे पहले बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो जाइए और शुरू करते हैं हम लोग अपना आज का Self Introduction का वीडियो।
सबसे पहली चीज, आपका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आप अपना नाम बताएंगे। My name is प्रीति, मेरा नाम प्रीति है। My name is Preeti. Obviously आपका नाम प्रीति नहीं होगा, जो भी आपका नाम है आप वो बताएंगे। My name is प्रीति, मेरा नाम प्रीति है। तो चलिए आपको क्या करना है, आपको करना है यहाँ पे बस इस ब्लैंक में अपना नाम को फिल। जी हाँ, my name is, आपका नाम चाहे रोहन कुमार हो, सोहन सक्सेना हो, कुंदन पांडे, रागिनी कुमारी, संगीता दुबे, शबनम कुमारी, कुछ भी हो। जैसे my name is Rohan Kumar, my name is Sohan Saxena, my name is Kundan Pandey, my name is Ragini Kumari, my name is Sangeeta Dubey, my name is Shabnam Kumari. ठीक है, ये आपके रेफरेंस के लिए कुछ एग्जाम्पल्स मैंने ले लिए। आप अपना नाम यहाँ पर डालेंगे। क्लियर है? तो सबसे पहली चीज हो गई क्या, आपका नाम, my name is, उसके बाद जो भी आपका नाम है वो। क्लियर है यहाँ तक? चलिए बढ़े आगे। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपके बारे में वो होती है कि आप किस जगह से हैं, आप किस जगह से बिलोंग करते हैं। ठीक है, आप कहाँ के रहने वाले हैं। I am from Delhi, मैं दिल्ली से हूँ। I am from Delhi, मैं दिल्ली से हूँ। आपने अपने जगह का नाम बताना है यहाँ पे। ठीक है, चलिए देखिए कैसे। I am from, जहां से भी आप हो वहां का आप नाम डाल देंगे। जैसे मैंने रेफरेंस के लिए यहाँ पे कुछ सिटीज ले लिए हैं। I am from Mumbai, I am from Maluti, I am from Gwalior, I am from Siwan, I am from Jaipur, I am from Paharganj. जी हाँ, आप कहीं से भी हो, आप अपना सिटी का नाम यहाँ पे आप डाल देंगे। Clear? So I am from, जिस भी जगह से आप बिलोंग करते हैं उस जगह का नाम। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगली जो इंपॉर्टेंट चीज है आपके बारे में वो क्या है कि आप क्या करते हैं। इंपॉर्टेंट है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप क्या करते हैं भाई, कुछ तो करते हैं ना, कुछ भी कर सकते हैं। I am a teacher, मैं एक टीचर हूं। मैं क्या करती हूँ, I am a teacher, मैं एक टीचर हूँ। इसी तरीके से आप जो भी करते हैं आप उसको यहाँ पे फिल कर देंगे। जैसे कि I am a student, मैं एक छात्र या छात्रा हूँ। I am a housewife या होम मेकर, मतलब मैं एक गृहिणी हूँ। I am a housewife. हो सकता है आप बिजनेसमैन हो, I am a businessman. हो सकता है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर हो, I am a DE operator. हो सकता है आप हमारे किसान भाई हो, I am a farmer. हो सकता है आप टाइपिस्ट हो, so I am a typist. तो आप जो भी हैं, I am अ, उसके बाद जो भी है वहां पे आप उसको फिल कर दीजिएगा। क्लियर है यहां तक? चलिए बढ़े आगे। माय हॉबीज, अगली चीज जो आती है वो होती है आपकी हॉबी। अब समझिए हॉबी क्या है।
हॉबी जो होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, इसको बताना काफ़ी ज़रूरी होता है। ये कहीं ना कहीं आपके बारे में सामने वाले को थोड़ा बहुत आइडिया ज़्यादा दे देता है, ठीक है। हॉबी का मतलब होता है आपका वो शौक या आपकी वो इच्छा जो आप फ्री टाइम पे करना पसंद करते हैं। क्लियर? एग्जाम्पल के तौर पे किसी किसी को टीवी देखना पसंद होता है, किसी को मूवीज देखना पसंद होता है, किसी को बस मोबाइल पे ऐसे ही बैठ करके यूट्यूब देख करके बी बैंकर के वीडियोस देखना पसंद होता है, है ना। सो ये आपकी हॉबीज हैं। So my hobby is reading books. My hobby is reading books. मुझे किताबें पढ़ना पसंद है। मुझे किताबें पढ़ना पसंद है। My hobby is reading books. आप कैसे बोलेंगे? चलिए देखें। My hobby is, जो भी आपकी हॉबी है वो यहाँ पे आ जाएगी। जैसे बहुत लोगों को गार्डनिंग पसंद होती है। अब भाई गार्डनिंग क्या होती है? बहुत लोगों को पेड़ पौधों से बहुत प्यार होता है, है ना। तो गार्डनिंग का मतलब होता है पेड़ पौधे का रोपण करना, उन्हें पाल पोस करके बड़ा करना, पेड़ पौधे लगाना, पेड़ पौधों के साथ समय बिताना, basically that is called as gardening. Clear? I am, my hobby is gardening. किसी को खाना बनाना पसंद हो सकता है, तो my hobby is cooking. बहुत लोगों को गाना सुनना पसंद होता है कि भाई इत्मीनान से बैठ करके फ्री टाइम में बड़े अच्छे अच्छे गाने सुने जा रहे हैं। My hobby is listening music. किन्हीं को गेम्स खेलना पसंद होता है। गेम्स कौन से गेम्स? भाई लूडो भी हो सकता है, क्रिकेट भी हो सकता है, आपकी मर्जी है। So my hobby is playing games, यानी कि खेल खेलना पसंद है। My hobby is watching movies. मुझे सिनेमा देखना बहुत पसंद है, नया हो पुराना हो वो अलग बात है, लेकिन मुझे सिनेमा देखना बड़ा पसंद है। So my hobby is watching movies. किन्हीं को पेंटिंग का बहुत शौक होता है, so my hobby is painting, मतलब चित्रकारी करना, कलाकारी करना basically. My hobby is watching cricket. अब ये हॉबी तो बहुत किसी की फेवरेट होगी, यानी कि टीवी पे बैठ करके क्रिकेट का मैच देखना। जी हाँ, so my hobby is watching cricket. हो सकता है आपको इंटरनेट पे समय बिताना बड़ा अच्छा लगता हो, चाहे फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, गूगल हो, यूट्यूब हो, उसको कहते हैं सर्फिंग इंटरनेट। जी हाँ, इसको कहते हैं इंटरनेट को सर्फ करना। So my hobby is surfing internet, यानी कि मुझे इंटरनेट पे समय बिताना बड़ा पसंद लगता है। जैसे कि अभी आप बिता रहे हैं, बी बैंकर की वीडियो देख करके Self Introduction सीख रहे हैं, है ना। So my hobby is surfing internet. Clear है? यहां तक कोई डाउट है? नहीं ना? चलिए बढ़ते हैं आगे। पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट वो है, that is आप किस प्रकार के व्यक्तित्व हैं वो आपको बताना होता है। अब व्यक्तित्व किस प्रकार के हैं वो बताना क्यों जरूरी होता है, ताकि सामने वाला, आप सामने वाला जो भी सोच रहा है ना, उसके सोच पे एक तरीके से आप अपने बारे में बता करके लगाम लगाते हो कि वो तो अपनी मर्जी से कुछ भी सोच सकता है आपके बारे में, लेकिन आपको क्या करना है, आपको अपनी बेस्टेस्ट क्वालिटी बतानी है। मतलब सबसे अच्छी क्वालिटी ढूंढ लो भाई अपने अंदर, सबसे अच्छी क्वालिटी कौन सी है वही निकाल करके बताओ उसको। जैसे I am an honest person, मैं एक ईमानदार व्यक्ति हूँ। अब ईमानदारी कैसी होती है? ईमानदारी तो बड़ी अच्छी चीज़ होती है भाई। कोई व्यक्ति आपको अगर कहे मैं बहुत ईमानदार हूँ तो आपको क्या लगेगा, बड़ा अच्छा इंसान है लगता है।
मतलब ईमानदार है, मतलब बहुत ईमानदार है। तो ईमानदारी जो है वो काफ़ी सराही जाती है, काफ़ी एक अच्छा क्वालिटी, अच्छी, अच्छा गुण है ईमानदारी, है ना। So honesty is the best policy, ये भी सुना होगा आपने कि ईमानदारी ही सबसे अच्छा गुण माना जाता है। So I am an honest person, मैं एक ईमानदार व्यक्ति हूँ। तो ये क्या हो गई, ये आपकी बेस्टेस्ट क्वालिटी हो गई, मतलब बहुत अच्छी क्वालिटी है, है ना। तो आप इसको कैसे बोलेंगे, देखिए, हो सकता है आप बहुत अच्छे और बहुत ईमानदार इंसान हो, तो आप क्या बोलेंगे, I am an honest person, मैं एक ईमानदार व्यक्ति हूँ। हो सकता है आप बहुत मेहनती हो, बहुत मेहनत करते हैं, आप जो भी काम पकड़ते हैं बहुत मेहनत करते हैं उस पर। So I am a hard worker, I am a hard worker. हो सकता है आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड इंसान हो। फोकस्ड मतलब आपको अपना लक्ष्य बड़े अच्छे से दिखता है, बहुत अच्छे से आप अपना लक्ष्य को अचीव करना जानते हैं। So I am a focused person, जो हमेशा क्या होता है, फोकस्ड रहता है, जो चीज़ उसको सौंप दी गई, जो काम उसको सौंप दिया गया, उसको बड़े अच्छे से करता है। तो वो कौन होता है, वो फोकस्ड इंसान होता है। So I am a focused person. हो सकता है आप सोशलेबल पीपल हो, ठीक है, मतलब जिसको दोस्तों, दोस्त, दोस्त बनाने में, you know, दोस्तों के साथ बड़े अच्छे से घुल मिल करके रहता है, सबकी मदद करता है, इस तरीके के काम करता है, तो वो कौन होता है, सोशल इंसान होता है। So I am a social, sociable person, ठीक है। वो कैसा इंसान होता है, बिल्कुल सोशल पर्सन होता है। हो सकता है आप बहुत उदार व्यक्ति हो, बहुत काइंड हार्टेड पर्सन हो। So I am a kind person, मतलब आपका दिल जो है बड़ा, बहुत बड़ा है, आप दूसरों की मदद करते हैं, आप गरीब बच्चों को खाना खिलाते हैं, आप इस तरीके की जो भी चीज़ें हैं जो एक उदारता के भाव दिखाती है, वो उसको काइंड पर्सन कहते हैं। So I am a kind person. ये आपके रेफरेंस के लिए है, ये सारे एग्जाम्पल्स में जो मैं बता रही हूँ वो आपके रेफरेंस के लिए है। आप इनमें से कुछ भी एक उठा करके इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं। आप देख लीजिए आपके साथ कौन सी क्वालिटी जा रही है। I am an energetic person. Energetic मतलब जो बहुत ज़्यादा पूरे दिन उत्साह से भरा हुआ रहता है, पूरे दिन एकदम फुल ऑन एनर्जी होती है, कुछ भी करवा लो, उससे ये काम दे दो ये भी खत्म, वो काम दे दो वो भी खत्म, बहुत एनर्जेटिक पर्सन है। अगर आपको लगता है आप ऐसे हैं तो आप बोलेंगे I am an energetic person, I am an energetic person. हो सकता है आप बहुत इंथुजियास्टिक हो। अब इंथुजियास्टिक का मतलब क्या होता है, उत्साही। किसी भी काम, नए काम को शुरुआत करने के लिए या किसी भी काम को करने के लिए बहुत उत्साही रहना, हाँ मैं कर दूंगा, हाँ मुझे दो मैं कर दूंगा, इस तरीके के जो लोग होते हैं ना, बहुत उत्साहित होते हैं, बहुत ज़्यादा इंथुजियास्टिक होते हैं, तो वैसे लोगों को इंथुजियास्टिक पर्सन कहते हैं, जो बहुत ज़्यादा उत्साही होते हैं, हमेशा किसी भी काम को करने के लिए हमेशा तत्पर तैयार। So I am an enthusiastic person. हो सकता है आप ऐसे इंसान हो, तो आप क्या बोलेंगे, I am an enthusiastic person. Clear है? सो बस ये पांच लाइन आपने कहा और आपका हो गया क्या, कंप्लीट Self Introduction. जी हाँ, आपका परिचय हो गया यहाँ पे कंप्लीट। क्लियर है? तो चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि आखिर वो पांच से कौन से सवाल हैं जिनका अनकहे सवाल हैं जिनका आपको अपने परिचय में उत्तर देना है। सबसे पहला, आपका नाम क्या है? दूसरा, आप कहाँ रहते हैं?
तीसरा, आप क्या करते हैं। चौथा, आपको पसंद क्या है या आपको क्या पसंद है। और पांचवा, आप कैसे व्यक्ति हैं, आपका व्यक्तित्व कैसा है। क्लियर है? तो चलिए एक साथ अब हम लोग Self Introduction को रिवाइज करते हैं ताकि आपको एक प्रॉपर गाइडलाइन मिल जाए कि कैसे आपको शुरुआत करनी है। तो सबसे पहले हम लोग करते हैं, वो होता है ग्रीटिंग। अब ग्रीटिंग क्या होता है? ग्रीटिंग का मतलब जो हम लोग करते हैं ना, नमस्ते, hi, hello, good morning, good evening, इसको ग्रीटिंग बोलते हैं। क्लियर है? तो सबसे पहले तो आपको करना है ग्रीट, यानी कि आपको संबोधन करना है सबसे पहले। सो हेलो, गुड मॉर्निंग। हो सकता है सुबह का समय है तो गुड मॉर्निंग, दोपहर है तो गुड आफ्टरनून, शाम है तो गुड इवनिंग। और कुछ भी याद ना रहे, कुछ भी अगर आपको याद ना रहे तो सिर्फ हेलो से भी काम चलेगा। जी हाँ, सिर्फ हेलो से भी काम चलेगा, वो भी काफी होगी ग्रीटिंग के लिए। हो सकता है भाई कंफ्यूज हो जाए सुबह दोपहर शाम करते करते, तो भाई चुपचाप से हेलो याद रखिए। So hello, my name is Preeti, I am from Delhi, I am a teacher, my hobby is reading books, I am an honest person, thank you. Last में thank you बोलना बहुत ज़रूरी है। जैसे शुरुआत में ग्रीटिंग करना बहुत ज़रूरी है, लास्ट में धन्यवाद बोलना बहुत ज़रूरी है। चलिए इसको हिंदी में देखते हैं। नमस्कार, मेरा नाम प्रीति है, मैं दिल्ली से हूँ, मैं एक टीचर हूँ, मुझे किताबें पढ़ना पसंद है, मैं एक ईमानदार व्यक्ति हूँ, धन्यवाद। तो दोनों लैंग्वेजेस में हमने देख लिया, इंग्लिश में भी देख लिया, हिंदी में भी देख लिया। क्लियर है? यहाँ तक कोई डाउट नहीं है? तो चलिए अब क्या, अब है ये किसके लिए है आखिर ये Self Introduction, कौन है, कौन बोलेगा इस Self Introduction को? तो कोई भी, दुनिया का कोई भी हो सकता है आप बिजनेसमैन हो यानी कि व्यवसायी हो तो ये introduction आपके लिए है। हो सकता है आप शॉपकीपर हो, मतलब आप दुकान के मालिक हैं, तो ये आपके लिए है। हो सकता है आप होम मेकर हो या हाउस वाइफ हो, तो ये आपके लिए है। आप गृहिणी हैं, आपके लिए है। हो सकता है आप विद्यार्थी हो, स्टूडेंट हैं, छात्र छात्रा कोई भी, तो ये आपके लिए भी है। हो सकता है ये हमारे किसान भाई बहन हैं, तो ये उनके लिए भी है। हो सकता है ये वर्किंग प्रोफेशनल हो। वर्किंग प्रोफेशनल मतलब जो ऑलरेडी कहीं काम कर रहे हैं, जो किसी ऑफिस में काम कर रहे हैं, यानी कि काम कर रहे हैं पेशेवर लोग, ये उनके लिए भी है। ये हमारे सहायक भाई बहनों के लिए भी है जो काम करते हैं, जो हमारी हमारी मदद करते हैं आम जिंदगी में, ये उनके लिए भी है। ये कामगार भाई बहनों के लिए भी है जो हमारे काम को बहुत ज़्यादा आसान कर देते हैं। तो बेसिकली हुई ना ये वीडियो सबके लिए, हुई ना ये Self Introduction सबके लिए। जी हाँ, इस ये self introduction basic self introduction है, इसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है। जी हाँ, मैंने यहाँ पे लिस्ट तो ये तो काफ़ी कम लिस्ट हो गई, वैसे इसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है। आसान है, बहुत आसान है, अपने बारे में बताना है, मात्र पांच लाइन है, तो कौन नहीं बता पाएगा। तो चलिए इसी बात पे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन भी लोगों को आप जानते हैं जिनको Self Introduction की ज़रूरत है, और ये वो किसी भी कैटेगरी के हों, कोई भी हों, उन सब तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचनी चाहिए। तो वीडियो को शेयर तो आप ज़रूर करें।
एक बात और, दैट इज, अगर आप फॉर्मल introduction की बात करें, फॉर्मल introduction से मतलब है स्पेसिफिकली किसी पर्टिकुलर एग्जाम के इंटरव्यू की अगर introduction की बात करें तो वो बिल्कुल एक अलग टॉपिक है, वो इसमें इंक्लूड नहीं होता है। जैसे कि अगर आप आईएएस के एग्जाम दे रहे हैं तो वहाँ का Self Introduction अलग होता है, अगर आप बैंक पीओ का इंटरव्यू दे रहे हैं वहाँ का Self Introduction अलग होता है। तो इन सब के ऊपर भी आगे वीडियोस आएंगी, डेफिनेटली आएंगी, लेकिन ये वीडियो जो है वो हम सब के लिए है, हम सब के लिए, हम सब introduction दे सकते हैं अपना Self Introduction, है ना। तो अब आपको भी क्या करना है, इतनी मेहनत तो भाई मैम से करवा ली, अब आपको क्या करना है, आपके लिए है होमवर्क। आपको apna parichay लिखना है कमेंट सेक्शन में, जल्दी अभी तुरंत apna parichay लिखें, टाइप करें कमेंट सेक्शन में। क्या करेंगे देख लीजिए। सबसे पहले आपका नाम, आप अपना Self Introduction मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उन सबकी मुझे चाहिए कमेंट सेक्शन में Self Introduction. सबसे पहली चीज़, व्हाट इज योर नेम, यानी कि आपका नाम क्या है। दूसरा, आप कहाँ रहते हैं। तीसरा, आप क्या करते हैं। फोर्थ, आपको क्या पसंद है। और फिफ्थ, आप कैसे व्यक्ति हैं। आप चाहें तो वीडियो में जो मैंने एग्जाम्पल्स लिए हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो भाई इससे आसान कैसे बनाऊं, जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में मुझे Self Introduction दो, जल्दी से जल्दी, बड़ी मेहनत लगी है। चलिए जल्दी से टाइप करके मुझे Self Introduction की, ये आपकी होमवर्क है, इसको कंप्लीट करिए। क्लियर? सो यस गाइस, इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले यानी कि स्पीक इंग्लिश इन 6.5 आवर्स की वीडियो नहीं देखी है तो क्या वेट कर रहे हैं, जल्दी से व्हाट्सएप करिए और फोन पे मंगाइए वीडियो। उसी वीडियो कोर्स के ऊपर बेस्ड, ये फ्री कोर्स है ना, फ्री स्पोकन English Course है ये। सो, इसके ऊपर बेस्ड ई बुक की सैंपल भी आपको मिल सकती है। ये सब कुछ कैसे होगा व्हाट्सएप करिए, पता कर लीजिए। उसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। तो जल्दी से इंक्वायरी करके पता कर लीजिए भाई कि अगली बैच कब शुरू हो रही है, क्या क्या पढ़ाया जाएगा उसमें और कितने दिनों की कोर्स होने वाली है, कैसे होमवर्क मिलेगा, कैसे होमवर्क चेक होगा, ये सारी चीज़ें आपको व्हाट्सएप पे बता दी जाएगी। और ये है हमारा बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स। अगर आपको लगता है कि ग्रामर आपका उतना अच्छा नहीं है, आपको बेसिक्स करने हैं ग्रामर के, तो ये कोर्स बिल्कुल बिल्कुल आपके लिए है। आपके ग्रामर की बेसिक्स इसमें बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाती है, आप एडवांस ग्रामर के लिए पूरी तरीके से तैयार हो जाते हैं। उसके साथ ही भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं है, लेकिन अब ये आसान है क्योंकि बी बैंकर लेकर के आया है basic English grammar for kids, जो स्पेशली डिजाइंड है छोटे बच्चों के लिए। खेल खेल में बच्चों को सिखा दिया जाता है ग्रामर और काम हो जाता है उनका आसान, और वो उनको लाइफ में कभी भी दिक्कत नहीं आती है ग्रामर में। क्लियर है? उसके साथ ही ये हमारा basic English grammar and writing for school, जो कि है स्कूल के बच्चों के लिए, चाहे आप स्कूल गोअर हो या आपके बच्चे स्कूल जाते हों, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। चाहे आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आपके क्लास की ग्रामर और आपके क्लास की राइटिंग, राइटिंग से मतलब है notice writing, message writing, email writing, ये सारी चीज़ें इसमें कराई जाती हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं।
ये है प्रीमियम कॉम्पिटिटिव English Course. चाहे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो, ये कोर्स आपके लिए है। आप, आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो इंग्लिश पूछी जाती है उसकी पूरी की पूरी सिलेबस इसमें कवर कराई जाती है, चाहे वो आरसी हो, वोकैबुलरी हो, एडवांस लेवल ग्रामर हो, एडवांस लेवल के क्वेश्चंस हो। सो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख कर करके भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाए। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटे लग जाते हैं, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। व्हाट्सअप कर दिया है तो रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to.